Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. Indian railway apprenticeship vacancy 2024 का रिलीज़ कर दिया गया है इसका नोटिफिकेशन एंड टोटल यहाँ पर जो अप्रेंटिसशिप के लिए भर्ती आई हुई है 1010 टोटल वैकेंसीज हैं। अब इसमें 10th, 12th and ITI holders eligible हैं। अगर आप सिंपल 12th पास हैं, आपने आईटीआई नहीं किया है तो 12th के बेस पर भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप 10th and ITI holders हैं तो, तो आपके लिए वैकेंसी है ही। So 10th, 12th and ITI holders के लिए अप्रेंटिसशिप की अपॉर्चुनिटी यहाँ पर है। और आप सभी जानते हैं जब आप इंडियन रेलवे से अप्रेंटिसशिप करते हैं तो आपको रेलवे की जो ग्रुप डी की वैकेंसीज हैं उसमें आपको अप्रेंटिसशिप जो लिए होते हैं उनके लिए चांस दिया जाता है। ओके, तो इसका बेनिफिट आपको मिलता है इंडियन रेलवे वैकेंसीज में ही। और आपको पता है कि अब रेलवे की तरफ से हर साल इंडियन रेलवे वैकेंसी 2024 तो अभी रिलीज़ किया ही जा रहे हैं एक एक करके notification 2025, 26, 27, क्योंकि ये इंडियन रेलवे की तरफ से बता दिया गया है कि अब रेलवे में हर साल वैकेंसी रिलीज़ की जाएंगी। तो अब आपको रेलवे के लिए वेट नहीं करना होगा, 2-3 साल बाद जो भर्तियां आती थी अब ऐसा नहीं होगा, अब आपकी हर साल notification रिलीज़ किए जाएंगे। तो ऐसे में अगर आप इस साल एलिजिबल नहीं होते हैं तो आप अभी अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं। अगर आप टेंथ जो ग्रुप डी की पोस्ट के लिए सोच रहे हैं तो अभी आप इंडियन रेलवे से अप्रेंटिसशिप कर लीजिए, इसका बेनिफिट आपको आगे की जो वैकेंसीज आएंगी उनमें आपको इसका बेनिफिट मिल जाएगा। तो चलिए हम इसका नोटिफिकेशन देखेंगे। सो, यहाँ पर आप ये इसका नोटिस देख रहे हैं, engagement of apprenticeship under apprentice act 1961 notification number आप देख रहे हैं। And online applications are invited from eligible candidate for engagement act apprentice. ठीक है, तो यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशंस इनवाइट किए जा रहे हैं। और ये जो नोटिस है ये इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई से, ICF Chennai से ये नोटिस रिलीज़ हुआ है। ये इसकी ऑफिशियल साइट है, इस साइट पर जाकर के आप इसमें अप्लाई भी कर सकते हैं और नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। मैं आपको वीडियो के लास्ट में इसकी ऑफिशियल साइट पर लेकर चलूँगी और वहाँ पर आपको बताऊँगी। एंड अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो है 21 जून। 22 मई से स्टार्ट हो गए हैं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन एंड इसकी लास्ट डेट 21 जून है। 21 जून तक आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं इसकी ऑफिशियल साइट पर। अब यहाँ पर आप वैकेंसी देख लीजिए, तो यहाँ फ्रेशर्स के लिए और एक्स आईटीआई के लिए हैं, जिसमें carpenter के लिए, electrician, fitter, machinist, painter, welder, इनके लिए जो फ्रेशर्स के लिए हैं वो हैं टोटल 320 हैं। कैटेगरीज वाइज आप यहाँ पर देख लीजिएगा। एंड एक्स आईटीआई के लिए यहाँ पर टोटल तीन छः सौ सत्तर हैं। ठीक है, तो ये यहाँ पर अगर हम टोटल, और यहाँ देखिए एमएलटी रेडियोलॉजी के लिए है और ये अलग जो पोस्ट है ये यहाँ 10 और 10 20 यहाँ पर टोटल इनके लिए है, आई फ्रेशर्स और एक्स आईटीआई के लिए। तो या टोटल यहाँ 1010 वैकेंसीज आई हुई हैं।
इसके बाद इसमें देखेंगे candidate with qualification engineering degree, diploma and course complete act apprentice are not eligible. जो इंजीनियरिंग फील्ड से डिग्री या डिप्लोमा कर रहे हैं वो यहाँ पर अप्रेंटिसशिप नहीं कर सकते, सिर्फ ITI holders ही यहाँ पर एलिजिबल हैं। This notification is purely for giving apprenticeship training and not for employment. Okay, so ये अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग है जिसमें आपको एक साल की ट्रेनिंग दी जा रही है और हर महीने का आपको स्टाइपेंड भी दिया जाता है। इसमें आपके खर्चे के लिए स्टाइपेंड कितना दिया जाएगा वो हम आगे देखेंगे। इसके बाद एलिजिबिलिटी कंडीशंस आप देख लेंगे तो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर बताया गया है। ओके, एंड एज क्राइटेरिया देखेंगे तो एज आपकी जो अप्लाई करने की लास्ट डेट है 21 जून, उस डेट से आपकी एज काउंट की जाएगी। जो ITI candidate हैं उनके लिए मिनिमम 15 should have complete 15 year of age and should not have complete 24, 15 से 24 साल एज होनी चाहिए। जो ITI holder नहीं है, नॉन ITI जो कैंडिडेट हैं उनके लिए 15 से 22 साल एज होनी चाहिए। एंड अपर एज लिमिट में रिलैक्सेशन मिल रहा है एससी एसटी कैंडिडेट को 5 इयर्स का, ओबीसी कैंडिडेट को 3 इयर्स का, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को 10 इयर्स का रिलैक्सेशन मिल जाएगा। ओके, अब यहाँ मिनिमम क्वालिफिकेशन देखेंगे तो फिटर, इलेक्ट्रीशियन एंड मशीनिस्ट के लिए जो एक्स ITI हैं ये यहाँ पर should have passed study tenth, tenth में आपका मिनिमम 50% हो, साइंस और मैथ आपका होना चाहिए या इसके इक्विवेलेंट हो, साथ में आपका national trade certificate in notified trade issued by the National Council of Vocational Training of 1 year and above, एक साल या एक साल से ऊपर का, ठीक है। और आपकी ट्रेनिंग आपकी यहाँ एक साल की रहेगी। Carpenter and painter and welder के लिए भी 10th और आपका रिलेटेड ट्रेड से ITI और यहाँ भी आपकी ट्रेनिंग 1 ईयर की रहेगी। प्रोग्रामिंग एंड सिस्टम एडमिन के लिए यहाँ पर असिस्टेंट के लिए टेंथ, टेंथ के साथ में आपका computer operator programming assistant means COPA के लिए रहेगा और एक साल की यहाँ पर भी आपकी ट्रेनिंग रहेगी। अब फ्रेशर्स के लिए यहाँ देखेंगे तो फिटर, इलेक्ट्रीशियन, मशीनिस्ट, इनके लिए यहाँ पर should have passed study tenth, tenth में आपका 50% होना चाहिए और टेंथ में आपका साइंस और मैथ होना चाहिए या इसके इक्विवेलेंट। अब यहाँ पर ITI की रिक्वायरमेंट नहीं है, जो फ्रेशर की vacancy है वहाँ पर simple tenth and twelfth eligible है और जो ITI की है वहाँ पर ITI trade से रिक्वायर्ड रखा गया है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपकी ट्रेनिंग 2 साल की रहेगी। Carpenter पेंटर के लिए भी टेंथ मांगा गया है, 50% aggregate mark. Aggregate mark means आपके टोटल ओवरऑल टेंथ में 50% कम से कम होना चाहिए। इसमें आपका 2 साल का ट्रेनिंग है। वेल्डर के लिए भी टेंथ मांगा गया है, 50% एग्रीगेट मार्क और 1 ईयर 3 मंथ की यहाँ पर ट्रेनिंग रहेगी। एमएलटी रेडियोलॉजी एंड पैथोलॉजी के लिए जो है यहाँ पर ट्वेल्थ मांगा गया है, फिजिक्स केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी से पीसीबी से आपका ट्वेल्थ होना चाहिए और 1 ईयर 3 मंथ की ट्रेनिंग यहाँ पर आपकी रहेगी। ओके, सो सिंपल टेंथ के पास, टेंथ के लिए भी vacancy है, ITI holders के लिए भी है एंड ट्वेल्थ पास के लिए भी है।
नेक्स्ट हम यहाँ पर देखेंगे स्टाइपेंड। तो आपको हर महीने जो फ्रेशर्स हैं, मींस 10th के बेस पर जो कर रहे हैं अप्लाई, उनके लिए 6000 पर मंथ मिलेगा। और जो फ्रेशर्स 12th के बेस पर अप्लाई कर रहे हैं, मींस जो रेडियोलॉजी और पैथोलॉजी की थी, उनके लिए 7000 रहेगा। बाकी जो ITI holders हैं उनके लिए भी 7000 पर मंथ स्टाइपेंड यहाँ पर आपको दिया जाएगा। How to apply, so online आपको अप्लाई करना है इसकी ऑफिशियल साइट से और सिलेक्शन प्रोसीजर में कोई एग्जामिनेशन नहीं होना है। सिंपल आपका जो परसेंटेज होगा उसके बेस पर मेरिट तैयार की जाएगी। यहाँ पर आपकी प्रोसेसिंग फ़ी हंड्रेड रुपीज़ रहेगी। Okay, and no request of refund of fees once, यानी ये नॉन रिफंडेबल एप्लीकेशन फ़ीस आपकी रहेगी। And no fees pay required to pay S C S T P W D and women candidate, इनके लिए फ़ीस माफ़ है, फ़ीस पे नहीं करनी है। तो इस तरह से अगर आप चाहें तो इसकी ऑफिशियल साइट पर, चलिए मैं आपको ऑफिशियल साइट पर लेकर चलती हूँ। सो ये यहाँ पर इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, हम इसकी ऑफिशियल साइट पर आए हैं और यहाँ पर आपको fill the online application form यहाँ पर आपको अप्लाई करने के लिए मिल जाएगा, प्रोसीड ऑफ पेमेंट के लिए मिल जाएगा एंड प्रिंट एक्नॉलेजमेंट। यहाँ पर अगर आप नोटिफिकेशन देखना चाहते हैं तो यहाँ आपको नोटिफिकेशंस मिल जाएगा, अप्लाई करने से रिलेटेड इंस्ट्रक्शंस यहाँ कर सकते हैं, हाउ टू अप्लाई पर, और कुछ क्वेश्चंस अगर आपके हैं तो ये जो क्वेश्चन का पार्ट है ना, इसमें जाकर के आप देख सकते हैं, तो आपके जो क्वेश्चंस हो सकता है उनका आंसर आपको इसी में मिल जाए। ओके, सो अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो ये वेबसाइट दी गई है, इस पर आकर के आप एक बार नोटिफिकेशन रीड आउट कीजिएगा, उसके बाद आप इसमें अप्लाई कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर कीजिए एंड इसी तरह vacancy update, courses, entrance exam, job profile से रिलेटेड वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.